लेकाम हेलो फ्रेंड़्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड देखिए आज हम यह बहुती फूपसरा से प्लांट इस्पाइड़ प्लांट के बारे में बात करेंगे देखिए बहुती संदर पॉधा होता है फ्रेंड्स यह बहुत टाइम नहीं मिल पाता इतना और जिनको गार्डिनिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं होती है उन लोगों के लिए भी बहुत बढ़िया है वो लोग बढ़ी आसानी से लगा सकते इस प्लांट को देखे इस प्लांट की लिवसे से नीचे जूकी हुई रहती है इसलिए इसको स्पाइडर प्लांट बोला जाता है यह और दूसरी वेराइटे में भी आता है मेरे पास देखे यह वेरिगेटेड है फ्रेंट्स इसको मैं आज आपको प्रोपागेट करना बताऊंगी इसको हम दो तरह से प्रोपागेट कर सकते हैं एक तो देखे इसमें एक लंबी सी स्टेम निकली रहती है इसमें बेबी प्लांट्स फ्रेंट्स निकलते रहते चोटे चोटे से इनको भी हम कट करके यहां सकते हैं से चोण से इंताड बीडिग पहल सकते हैं यह तो पर देखि कितना आनल वह पुर घंगल अप्न के बुग रहे हैं इसको हूं गबने में घंग में छनी ते दिखा रखाती हैं। जोट कर दिखाती हूं कि देखिए फ्रेंट्स हम इसको निकालेंगे बहुत ही आराम से अब देखिए फ्रेंट्स मैंने इसको निकाल लिया है देखें इसको हम अलग कर देंगे देखिए फ्रेंट्स मैंने इसको निकाल लिया है वे रूट्स में से हम इसको इस तरीके से परलक कर देंगे देखिए इता अच्छा इसकी रूट्स फैली विये ये किये हो गया इसको मैं पूरा ऐसा काईसे ही लगाऊंगी इस गमले में देखिए मैंने मिट्टी इसमें पेले से रख रखिए विसको में इसमें लगा दूए मेरे दो गमले तयार हो गए हैं इसका एक छोटा सा बेबी प्लांट कहीं से ले आईए और लगा दीजिए फिर आपके पास इसके देरो प्लांट तयार हो जाएंगे और दिखने में भी बहुत खूबसरत लगता है ओके फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राब कीज़ेगा थेंक यू